हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 25 जून 2019 और यह हमारी एक सौ चौरासीवीं क्लास है। 12 इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों अगर आपको एमपी जीके और करंटअफेयर्स से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर हाल ही में किस राज्य में निरर्थक और अप्रचलित कानून खत्म किए जाएंगे? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है madhya pradesh। Madhya Pradesh राज्य में निरर्थक और अप्रचलित कानूनों को खत्म करने जा रही है सरकार। दोस्तों आपको कुछ जो अप्रचलित और निरर्थक कानून है उनके बारे में बता दें तो madhya pradesh बोस्टल एक्ट 1928, यह नरसिंहपुर जिले में एक बोस्टल बनाया गया था जहां पर 18 से कम उम्र के अपराधी बच्चों को रखा जाएगा। तो दोस्तों इसे खत्म कर देना चाहिए। इसके बाद madhya pradesh add excise act 1915, इसे भी खत्म कर देना चाहिए। टोबैको एंड एक्साइज एक्ट उन्नीस सौ उनचास, madhya pradesh provision and ordinance act 1936, madhya pradesh cattle diseases act 1934, madhya pradesh चेचक जो कानून लागू है इसे भी बंद कर देना चाहिए। तो दोस्तों ये कुछ नाम मैंने आपको बताए हैं जो कानून बंद करने सरकार जा रही है। इसमें एक नाम और है madhya pradesh agriculturist loan act अठारह सौ चौरासी, इसे भी madhya pradesh सरकार बंद करने जा रही है। तो दोस्तों ये सभी कानून जो अप्रचलित और निरर्थक हैं इन्हें madhya pradesh में बंद किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों अब बात आई है madhya pradesh की, तो आपको मैप में madhya pradesh के बारे में बता दें। मैप में ये जगह है madhya pradesh को दर्शाती है। madhya pradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर है आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और madhya pradesh की राजधानी है भोपाल। तो दोस्तों इतना आपको madhya pradesh के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्कूल चले हम कार्यक्रम का शुभारंभ madhya pradesh में किस जिले से शुरू किया जाएगा? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है झाबुआ। झाबुआ जिले से स्कूल चले हम कार्यक्रम का शुभारंभ हमारे मुख्यमंत्री कमलनाथ जी करेंगे। दोस्तों आपको बता दें स्कूल चले हम एक अभियान है और इसे मुख्यमंत्री स्वयं इसका शुभारंभ करेंगे 2019 के लिए। दोस्तों अब बात आई है झाबुआ की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट झाबुआ के बारे में बता दें। झाबुआ में भारत का प्रथम आदिवासी शोध संचार केंद्र बनाया गया है। होली के अवसर पर भगोरिया हाट का आयोजन झाबुआ में किया जाता है।
पेल्टाबद में प्रदेश का आवासीय खेल महाविद्यालय उपस्थित है। मुर्गे की प्रसिद्ध प्रजाति कड़कनाथ, जिसे जीआई टैग भी दिया गया है, यह झाबुआ जिले में ही स्थित है। रॉक फॉस्फेट और डोलोमाइट खनिज झाबुआ में ही प्रखर मात्रा में पाए जाते हैं। मेघनगर में औद्योगिक केंद्र बनाया गया है झाबुआ में। तो दोस्तों, इतना आपको झाबुआ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लास्टिक उद्योग में 2025 तक कितने लोगों को रोजगार मिलेगा? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है 60 लाख लोगों को। 2025 तक प्लास्टिक उद्योग में लगभग 60 लाख लोगों को रोजगार मिलने के आसार हैं। दोस्तों, हाल ही में all India plastic manufacturers association ने यह व्यक्त किया है, देश में प्लास्टिक उद्योग में 2025 वर्ष तक करीब 60 लाख लोगों को रोजगार मिलेगा। दोस्तों, अभी इस क्षेत्र में 45 लोगों, 45 लाख लोगों को रोजगार मिलता है और मात्र पांच सालों में, आने वाले पांच सालों में इसमें दो गुने से ज्यादा का इजाफा होगा। दोस्तों, 2025 तक प्लास्टिक उद्योग का जो आकार है वह 5 लाख करोड़ रुपए तक पहुंचने की उम्मीद है। अभी इसका यह आकार 2.25 लाख करोड़ रुपए है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। प्लास्टिक उद्योग से 60 लाख लोगों को रोजगार मिल सकता है 2025 में, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश की महिला हॉकी टीम ने हॉकी वर्ल्ड सीरीज जीती है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है भारत की। हाल ही में भारत की हॉकी महिला टीम ने वर्ल्ड हॉकी सीरीज अपने नाम की है। दोस्तों, आपको बता दें, भारतीय महिला हॉकी टीम ने वर्ल्ड सीरीज फाइनल का खिताब जीत लिया है। फाइनल में इसे जापान को 3-1 से हराकर यह खिताब जीता है। दोस्तों, गुरमीत कौर ने 2 जबकि कप्तान रानी रामपाल ने 1 गोल किया है। तो दोस्तों, ये आपको जरूर याद रखना है। एक और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, भारतीय महिला टीम ने विदेशी जमीन पर यह 9वां खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब विश्व सिकल दिवस मनाया गया है? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है 19 जून। हाल ही में 19 जून को विश्व सिकल दिवस मनाया गया है। दोस्तों, आपको बता दें, प्रतिवर्ष 19 जून को यह दिवस मनाया जाता है। इसका उद्देश्य सिकल सेल रोग के बारे में अवेयरनेस फैलाना है, यानी जागरूकता फैलाना है और इसके उपचार के तरीकों के बारे में लोगों को बताना है। दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र ने 2008 में यह इस दिवस को मान्यता प्रदान की थी।
दोस्तों, अब ये विश्व सिकल दिवस है क्या, आपको इसके बारे में बता दें, या फिर सिकल रोग क्या है आपको इसके बारे में बता दें। तो दोस्तों, यह एक वंशानुगत समस्या है। यह हीमोग्लोबिन में पाई जाने वाली एक असामान्यता है। सामान्य अवस्था में लाल रक्त कणिकाएं गोलाकार होती हैं, उनका जीवन काल 120 दिन का होता है, परंतु सिकल सेल रोग में लाल रक्त कणिकाओं का आकार हंसिए की तरह होता है और इनका अनुमानित जीवन काल जो होता है वह मात्र 10 से 20 दिन तक का ही होता है। तो ये दोस्तों एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको एग्जाम में जरूर पूछा जा सकता है विश्व सिकल रोग के बारे में और विश्व सिकल दिवस के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे हिमाचल प्रदेश का मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है वी राम सुब्रमण्यम। हाल ही में वी राम सुब्रमण्यम को हिमाचल प्रदेश का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। दोस्तों इन्हें हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल आचार्य देवव्रत ने शपथ दिलाई है। दोस्तों इन्हें सूर्यकांत जो मुख्य न्यायाधीश थे हिमाचल प्रदेश के, उनकी जगह नियुक्त किया गया है। दोस्तों अब बात आई है हिमाचल हाईकोर्ट की, यानी हिमाचल के उच्च न्यायालय की। तो आपको बता दें हिमाचल प्रदेश के उच्च न्यायालय का गठन 1948 यानी 1948 में किया गया था। तो दोस्तों ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इतना जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे लंदन नेहरू सेंटर का निदेशक बनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है अमीश त्रिपाठी। हाल ही में अमीश त्रिपाठी को लंदन नेहरू सेंटर का निदेशक बनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें अमीश त्रिपाठी एक महान लेखक हैं। इनकी कुछ रचनाओं के नाम आपको बता दें, Immortals of Meluha, Secret of the Nagas, Sita warrior of Mithila, ये सभी इनकी प्रसिद्ध लेख पुस्तकें हैं। दोस्तों अब ये लंदन नेहरू सेंटर है क्या, आपको इसके बारे में बता दें। लंदन नेहरू सेंटर एक सांस्कृतिक केंद्र है। यह लंदन के साउथ ऑडले स्ट्रीट में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे यानी 1992 में की गई थी और इस केंद्र का उद्देश्य भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच संस्कृति के लिए आदान प्रदान को बढ़ावा देना है। दोस्तों इस केंद्र की कमान गोपाल कृष्ण गांधी और गिरीश कर्नाड जैसे व्यक्ति संभाल चुके हैं। तो दोस्तों इतना आपको इस लंदन नेहरू सेंटर के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
स्वामी रामदेव की आत्मकथा का नाम क्या है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है my life my mission. Swami Ramdev की आत्मकथा का नाम है माई लाइफ और माय मिशन. दोस्तों आपको बता दें स्वामी रामदेव के बारे में, ये एक योग गुरु हैं और इनकी यह पुस्तक अगस्त 2019 में लॉन्च की जाएगी। इस पुस्तक में हरियाणा के एक गांव से लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक स्वामी रामदेव के जीवन का वर्णन किया गया है। दोस्तों आपको बता दें स्वामी रामदेव पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड के सह संस्थापक हैं। इनका जन्म 25 दिसंबर 1965 को हरियाणा के महेंद्रगढ़ में हुआ था। तो इतना आपको इस इनके बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइग्रोमीटर का उपयोग किस लिए किया जाता है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है आर्द्रता को मापने के लिए। आर्द्रता को मापने के लिए हाइग्रोमीटर का उपयोग किया जाता है। दोस्तों ये एमपी पुलिस के प्रीवियस ये प्रीवियस एग्जाम का एक क्वेश्चन है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसलिए इसको ऐड किया है। आपको याद रखना है हाइग्रोमीटर का उपयोग आर्द्रता को मापने में किया जाता है। दोस्तों यह क्वेश्चन कम से कम तीन चार एग्जाम सेट में आया था, इसलिए इसे पिक किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के वन क्षेत्र में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है एक प्रतिशत। एक प्रतिशत की वृद्धि भारत के वन क्षेत्र में हुई है। दोस्तों हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने लोकसभा में यह सूचित किया है, पिछले एक वर्ष में देश में वन क्षेत्र में एक प्रतिशत की वृद्धि हुई है। भारत का अब कुल वन क्षेत्र चौबीस दशमलव तीन नौ प्रतिशत हो गया है। दोस्तों आपको बता दें जो प्रकाश जावड़ेकर हैं यह केंद्रीय पर्यावरण मंत्री हैं। इनके बारे में आपको जरूर ये इतना याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Madhya Pradesh को Madhya Pradesh नाम किसने दिया था? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने Madhya Pradesh को Madhya Pradesh नाम दिया था। दोस्तों सबसे पहले तो आपको पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के बारे में बता दें, ये भारत के पहले प्रधानमंत्री हैं। अब आपको Madhya Pradesh के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें तो सबसे पहले बात करते हैं Madhya Pradesh को किस नाम से जाना जाता है। तो नदियों का मायका, सोयाबीन स्टेट, हृदय स्टेट, टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है। Madhya Pradesh राज्य का गठन 1 नवंबर 1956 में किया गया था और वर्तमान स्वरूप में राज्य का गठन 1 नवंबर 2000 को किया गया था, जब Madhya Pradesh से छत्तीसगढ़ को अलग किया गया था।
Madhya Pradesh की सीमा कुल पांच राज्यों से मिलती है। Madhya Pradesh की सबसे ज्यादा सीमा उत्तर प्रदेश से और सबसे कम सीमा गुजरात राज्य से मिलती है। तो दोस्तों ये कुछ इंपोर्टेंट क्वेश्चन थे, आपको याद रखने हैं। एग्जाम में ये इजी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनका आंसर हम कभी-कभी एग्जाम में भूल जाते हैं, तो ये हमेशा आपको याद रखने हैं। Madhya Pradesh का जलियांवाला बाग हत्याकांड किस जिले में हुआ था? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों छतरपुर। छतरपुर जिले में एक हत्याकांड हुआ था जिसे Madhya Pradesh का जलियांवाला हत्याकांड कहा जाता है। दोस्तों आपको बता दें 1931 यानी 1931 में छतरपुर जिले के चरण पादुका ग्राम में स्वतंत्रता सेनानी एक शांतिपूर्ण बैठक कर रहे थे, जिस पर पुलिस ने अंधाधुंध गोलियां चलाई थी, जिसमें छह सेनानियों की शहीद हो गए थे। दोस्तों आपको एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, गोली चलाने का आदेश कर्नल फिशर ने दिया था। तो ये एक दोस्तों इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। जलियांवाला बाग हत्याकांड Madhya Pradesh का छतरपुर जिले में हुआ था और इसका जो गोलियां चलाने का आदेश दिया था वह कर्नल फिशर ने दिया था। दोस्तों बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था, किस निगम की स्थापना इंदौर में की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है Madhya Pradesh वित्त निगम और Madhya Pradesh वस्त्र उद्योग निगम। इन दोनों निगमों की स्थापना इंदौर में की गई है। दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का क्वेश्चन है, हाल ही में भोपाल में एटीएफ पर कितने प्रतिशत की कमी की गई है? इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके आंसर करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।